हमारे यूटूब चेनल एकता समाचार को सब्सक्राइब कीजिए, शेर कीजिए, बेल के बटन को दबाए और नई-नई खबरे देखे धन्यवाद गलिया कोट के माही सागर खेल मैदान में शनिवार को मुस्लिम समाज टेनिस बॉल क्रिकिट प्रतियोगिता का शुभारंब हुआ आयोजब जहीर मकरानी एवन जलाल खान ने बताया की राष्ट्रगान के साथ प्रतियोगिता का शुभारंब किया गया शुभारम समारोह के मुख्य अतिथी सरपंच्टुल सी राम मैडा रहे, कारिक्रम की अध्यक्ष्टा डॉक्टर सपाने की तथा विशिष्ट अतिथी उप सरपंच हारून शे, दीन दयाल सिंग, छोचु भाई, मौलाना हफीज, शमशेर खान, मौलाना मुद्धसर मुप्त की सलमान आधी रहे, कारिक्रम में स्वागत उद्बोधन सदर सचिव रईस खान द्वारा दिया गया, मुख्य अतिथी ने अपने उद्बोधन में सामाजिक संब्रस्ता एवं खेल भाबना के साथ खेलने की बात रखी, इस दोरान भामार्शाह सरपंच्टुल सी राम की राद्वारा अपने पिता स्वर्गिय रमनलाल मैडा के स्मृटी में 5000 रुपे का पुरस्कार दिया गया, कारिक्रम का संचालन अतर नवास शेख ने किया तथा आभार इमरान जुई तलाई एवं रहमत खान ने जताया, प्रत्योगिता का पहला मैच परतापुर की टीम जीता तथा दूसरा मैच दोहिज 11 ने जीता, जिसमें अमपायर के रूप में अचरोदीन खान एवं जग्रीश खट्टीक तथा स्कोरल के रूप में एरफान एवं कॉमेंटेटर के रूप में बशरोदीन मकरानी एवं जूनेर खान ने सहयोग प्रदान किया